ओम सिरीगनी सायनम दोस्तों एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तों आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ सेतंबर रविवार के रासी फल के बारे में कि हादिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकार हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों जीवन साती से आज आपको शहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदुर बनाए रखना बहतर रहेगा व्यवसाएक द्रश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की ना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे व्यवसाए से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिशा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्याबी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथिसाथ आ करने के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिक्षा की कामना पूरी हो सकती हैं जह दोस्तों कार्रे छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कार इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं जह दोस्तों आ साफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयोग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कार्य को करने का प्रतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आप कमन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तों साती साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय कर करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने क कारे छित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूओं पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथी साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथी साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचट के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तैयार करना चाहिए ताकि प्रतीकूल समय में परिशानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहां सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुख प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुख को लेकर सस्पैंस हो सकता है साथि भी काम के अधिता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोड के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अन्यता बेवजा विवाद में फ कर सकते हैं तभी आपके प्रेम जीवन में विरद्धी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सैयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सैयोग हो सकता है जह दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद और अपने प्रेतम को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी व्रद्धी होगी जह दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आ आप अपने प्रेमी प्रेमिका के ऊपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथे साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारो बार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तित भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तों धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तों कारेच्छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला की कारबहर की भी अधिकता लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिति रहेगी नौक्री में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती हैं इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों हम आपको जिश उपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको रात्तरी के समय करना है आपको यह उपाएं रात को सोते समय करना है या दोस्तों आपको करना क्या है या दोस्तों आप सबसे पहले इशनान आदिशे निर्वत्र हो जाएं और सोते समय एक गिलास में दूद भरकर अपने सिर के पास रख कर सोएं इसके बाद आप सुबा उठें इशनान आदिशे न प्राप्ती होंगी और भगवान शुर्यदेव का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै शुर्यदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद